अकोला शहर में कर वृद्धि के मामले को लेकर सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई हुई। सर्वोच्च न्यायालय ने उच्च न्यायालय की नागपुर खंडपीठ के निर्णय पर स्टे लाया है, जिसकी अगली सुनवाई 16 नवंबर को रखी गई है, जिसकी ओर सभी का ध्यान लगा हुआ है। अकोला महानगर पालिका ने सुधारित कर वृद्धि लागू कर अकोला वासियों से वसूल किए गए संपत्ति कर की संपूर्ण प्रक्रिया नियम बाह्य होने का आदेश उच्च न्यायालय के नागपुर खंडपीठ ने दिया था। इस आदेश के खिलाफ महानगर पालिका ने सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी। इस मामले में न्यायालय ने तीन सप्ताह में जवाब देने का आदेश याचिकाकर्ता एवं राज्य सरकार को दिया है, जब तक उच्च न्यायालय के आदेश को स्थगित किया गया है। इसमें महानगर पालिका को बड़ी राहत मिली है। महानगर पालिका प्रशासन ने अकोला वासियों पर सन 2017 से 2022 कालावधि के लिए अतिरिक्त कर वृद्धि की थी, जो नियम के अनुरूप नहीं होने का आरोप कांग्रेस के पार्षद डॉक्टर जीशान हुसैन ने किया था। उन्होंने इसके लिए नागपुर खंडपीठ में मार्च 2018 में जनहित याचिका दायर की थी। लगभग डेढ़ वर्षों में लगातार इस मुद्दे पर सुनवाई हुई। राज्य सरकार एवं महानगर पालिका के अधिवक्ताओं ने दस्तावेजों की पूर्ति करने के लिए बार बार समय की मांग की थी। इस मामले में दायर याचिका पर सुनवाई होने पर दो सदस्यीय खंडपीठ के न्यायाधीश रवि देशपांडे, न्यायाधीश विनय जोशी ने मनपा को सुधारित संपत्ति कर वृद्धि को रद्द कर साल भर के भीतर नए कर मूल्यांकन की प्रक्रिया चलाने का आदेश दिया था। इसी आदेश को लेकर महानगर पालिका ने सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी। सर्वोच्च न्यायालय ने उच्च न्यायालय के आदेश को स्थगित किया है। इससे अब महानगर पालिका मनचाहा कर वसूल सकती है। तीन सप्ताह में याचिकाकर्ता डॉक्टर जीशान हुसैन एवं राज्य सरकार को अपनी भूमिका अदालत में स्पष्ट करनी होगी। इस प्रकरण की अगली सुनवाई अब 16 नवंबर को रखी गई है। इस सुनवाई में क्या बाहर आता है, इस ओर सभी का ध्यान लगा हुआ है।